क्या पढ़ रहे थे? अक्टूबर चल रहा था ना, ठीक है। अक्टूबर में एक टॉपिक बचा है, लिख लीजिए, महत्वपूर्ण नियुक्तियां, लास्ट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट। इसमें बड़ा महत्वपूर्ण है, बहुत चर्चा में थे मालदीव के नए राष्ट्रपति, क्या नाम है, आपके पेपर में आया था, मुइजू। मुइजी जो है एंटी इंडिया है, है ना। ये पहले वाले थे शायद सोले है नाम था, ये पहले वाले जो थे प्रो इंडिया थे, ये ये क्या है, एंटी इंडिया, प्रो चाइना है। क्या नाम है, लो, मोहम्मद मुइजू मालदीव के नए पति बने। मालदीव से इक्वेटर गुजरता है, बताया था ना, इंडिया की तीन कंट्रीज हैं जिनसे इक्वेटर गुजरता है, कौन कौन, ए I am. अब लिखिए, एक संस्था है, एक मतलब संगठन है बिम्स्टेक, बिम्स्टेक, बिम्स्टेक के नए, बिम्स्टेक के नए महासचिव बने हैं इंद्रमणि पांडे। चीफ सचिव को सेक्रेटरी, महासचिव मतलब जनरल सेक्रेटरी, ठीक है। नेक्स्ट लिखो, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की, भारतीय महिला क्रिकेट टीम, टीम के नए चीफ कोच बने हैं अमोल मजूमदार। अमोल मजूमदार भारतीय महिला क्रिकेट टीम के चीफ कोच बने या हेड कोच। क्रिकेट से सवाल नहीं थे क्या? एक, एक प्रश्न था जिसमें खिलाड़ियों का खेल पूछा गया था, ऐसा कोई प्रश्न था, ध्यान नहीं हमको देखा था हमने। अब आपको पता है हमारे यहाँ जो वनडे वर्ल्ड कप हुआ था, इसके ग्लोबल एम्बेसडर कौन थे? आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप जो हुआ, कौन सा वर्जन हुआ? आओ तेरहवां। के जो ग्लोबल एम्बेसडर थे वो थे, लिख लो, सचिन तेंदुलकर। एक और इंपॉर्टेंट है, चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन बनाया गया है इलेक्शन कमीशन राजकुमार राव को। राजकुमार राव, राजकुमार राव जानते होंगे जो है इलेक्शन कमीशन का इन्हें बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट लिखो, स्वच्छ भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है संग्राम सिंह को। स्वच्छ भारत अभियान जो है का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है संग्राम, जो रेसलर है संग्राम सिंह क्या है, पहलवान है, पहलवान बोलते हैं ना। इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट एक लास्ट टॉपिक है, important super power retailer programme.
Super power retailer programme, super power retailer ये है ये किसके बीच? तो एनएसडीसी और कोका कोला के बीच, कोका कोला और national skill development council NSDC के बीच हुआ है। क्यों हुआ है? यूपी में स्किल डेवलपमेंट करेगी। ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लो, Japan India semiconductor, Japan India conductor, Japan India semiconductor alliance, ये प्रधानमंत्री मोदी के अध्यक्षता में इसको मंजूरी दी गई। ठीक है, हेड किया है काउंसिल को जिस। अब अगर बात किया जाए इस टाइप का अलायंस इंडिया ने दूसरा एक क्वाड देश है, पहले ही यूएसए से बनाया है, इसके बाद दूसरा कौन है? जापान। ठीक है, जापान का तुम लोग को हमने दिखाया था कि नहीं? जापान में ये है ओखोटस्क सागर, और ये जो आइलैंड है छोटा सा बना है, ये है सखालिन। क्या है? और सखालिन आइलैंड पे किसका कब्जा है? रूस का। और इनके बीच विवादित क्षेत्र है कौन? जापान सागर को पूर्वी सागर भी कहते हैं, पूछ सकता है ईस्ट सी को ईस्ट सी भी कहते हैं, तो जापान सी को क्या कहते हैं? ध्यान रखना, ईस्ट चाइना सी के ईस्ट में है कौन? जापान सी। तो इंपॉर्टेंट मैप है जो बहुत चर्चा में रहता है, तो देख लीजिए। पहले तो ये मैप देखिए आप, यहां ध्यान से देखिए, नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे ही लगा लेते हैं। नॉर्थ से साउथ जो अलग-अलग सी हैं उनको पहले लगाइए। सबसे पहले सबसे ऊपर क्या था, अभी हमने देखा था, नहीं नहीं, जापान सी का नाम था ईस्ट सी, ईस्ट सी, ठीक है। ईस्ट सी के बाद नीचे ही था, ईस्ट सी का नाम है जापान सी, उसी के नीचे क्या था? ईस्ट चाइना सी मिला, ईस्ट चाइना सी मिला। ईस्ट चाइना सी के बाद यहां पर पहले पड़ता है फिलीपाइन सी, फिलीपाइन के नीचे पड़ता है साउथ चाइना सी। देखो यहां पर ये जो एरिया है, यहां पर देखो जो ये है मिंडानाओ के ऊपर देखो ये फिलीपींस सी है, लुजॉन स्ट्रेट के जस्ट सामने ये वाला एरिया, उसके नीचे क्या है ये पूरा साउथ चाइना सी मिला। साउथ चाइना सी के नीचे है सुलू सी, सुलू सी मिला। सुलू सी के बाद है सिलेबिस, सिलेबिस या सुलाबेसी कहते हैं इसको, सिलेबेसी, ये बना लो।
क्रम पूछ सकता है, बनाओ तो एक क्रम और लगवाते हैं, उत्तर से दक्षिण। मार्जिनल सीज हैं, बोलते हैं सीमांत सागर, मार्जिनल सीज का ये क्रम। हाँ येलो है क्योंकि वहां पे बहुत सारा सेडिमेंटेशन है, वहां पे एक रिवर भी है, येलो रिवर मिलेगी, है ना, तो पूरा वहां का कलर ही है पूरा येलो येलो, बहुत ज्यादा वहां पे क्या है सेडिमेंटेशन, बहुत ज्यादा वो आ, कह सकते हैं कि बड़ी अजीब शब्दावली होती है। अर्घ समझते हो, अर्घ तो रेगिस्तानी मिट्टी होती है ना, उस टाइप के एरिया से आती है, बहुत मटमैली मिट्टी होती है। अर्घ पढ़ाएंगे। यहाँ का सबसे बड़ा अर्घ है रूबल खाली, कहाँ पर है? अरब पेनिनसुला, अरब में दिखेगा रूबल खाली या रबल खाली। ये हो गया। उसके बाद देखो यहां पर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ लाइंस हैं। मार्जिनल सी में साउथ चाइना सी के पास लाइंस हैं, इसे नाइन डैश लाइन बोलते हैं। और आपको पता है एक कानून है अनक्लॉस, सुना है क्या होता है? United Nation Convention on Law of Sea. तो चाइना इसको नहीं मानता है। चाइना मानता है कि जो हमारी बाउंड्री है, चाइना की जो मैरीटाइम बाउंड्री है, वो नाइन डैश लाइन से डिसाइड। ठीक, तो इसमें बहुत सारे आइलैंड्स आते हैं जो चर्चा में होते हैं, जिनमें से चार पांच बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला लिखो पार्सेल, पार्सेल या पैरासेल। उसके बाद फिलीपींस से एक विवाद चलता है स्कारबोरो सोल पे, स्कारबोरो सोल पे। एक है दोंगसा या इसे कहते हैं प्रातस, दोंगसा या प्रातस आइलैंड। और एक बहुत चर्चा में रहता है स्पार्टली, प्रातस या दोंगसा। अब इसका क्रम आता है लगाने का आइलैंड्स का, तो इसको पता ही है आप लोग को, होकाइडो, होकाइडो, फिर होन्सु, फिर नहीं शिकोकू, फिर क्यूशु, शिकोकू, फिर क्यूशु। याद रहेगा, ऐसे याद कर सकते हो, होकाइडो, होन्सु, शिकोकू, क्यूशु, याद कर लेना, पूछा है बहुत बार। ठीक है, सबसे बड़ा कौन है? होन्सु, इसका नाम सबसे छोटा है, क्यूशु का ज्यादा छोटा है, लेकिन एच में जिसका छोटा है उसका नाम वो सबसे बड़ा है, होन्सु सबसे बड़ा है। ठीक है, कैपिटल किस पे है? होन्सु पे है। अब लिखो नेक्स्ट, ग्रीन हाइड्रोजन पर, हाइड्रोजन पर यूएई के साथ समझौता हुआ। ऐसे कोई परिभाषा नहीं है, ठीक, क्योंकि एक एक ग्रुप है गल्फ नेशंस का, क्या बोलते हैं उसको, एक इनका कोई ग्रुप है गल्फ, अब उसमें से ये कभी कभी कुवैत को निकाल देते हैं, आपस में विवाद होता है, कभी किसी कंट्री को निकाल देते हैं, gulf countries. Mainly gulf country क्यों कहते हैं ये जान लो। मिडिल ईस्ट तो पूरे रीजन को कहेंगे जो दुनिया के मिडिल में है और वेस्ट के ईस्ट में। इस सारी विचारधाराएं कहाँ से चलती हैं? यूरोप से। सारा ज्ञान माना जाता है, आधुनिक ज्ञान कहाँ से आया? यूरोप से। तो सारा जियोपॉलिटिकल जो हिस्ट्री या सिनारियो लिखा गया वो यूरोप के संदर्भ में, यूरोप के रिस्पेक्ट में लिखा। इसलिए यूरोप पूरी दुनिया में मिडिल है ना, जैसे आपके दुनिया का मानचित्र बना है, इसमें मिडिल और किसका, उनका ईस्ट, ये हो गया मिडिल ईस्ट। एशिया की ज्यादातर कंट्री मिडिल ईस्ट, ये सारी एशिया की तो ज्यादातर है, मैं आपको बताया तो एशिया की ज्यादा आएंगी, साउथ एशिया का पार्ट है ना पाकिस्तान, क्या है साउथ एशिया। यहाँ देखो ध्यान, आमतौर पर ये कंट्री आपके सामने है कौन? Afghanistan, Jordan, Qatar, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Iran, Lebanon, Syria, Iraq, Oman, Turkey, Israel, Palestine, UAE, तो कहते हैं मिडिल ईस्ट। एक चीज ध्यान रखना है, हम लोग जब एशिया को बांटते हैं रीजनली, तो कहते हैं वेस्ट एशिया, ठीक, कई बार इसको कहते हैं वेस्ट एशिया, ठीक, वेस्ट या साउथ वेस्ट, ठीक। अब कहीं मैप मिल जाए तो यह है, उसने मिडिल ईस्ट जो मैप बनाया है तो ये कंट्री, ठीक, ये सारी कंट्री, ये वाली कंट्री कौन कौन सी है? सारी अरेबियन पेनिनसुला वाली, ठीक। पर ये क्या है? टर्की। ये क्या है आपका? ईरान, अफगानिस्तान। यहाँ पे इन्होंने मिस्र का भी जो सिनाई वाला रीजन है इसको भी मिडिल ईस्ट, ये सारी मिडिल ईस्ट में, ठीक। इजिप्ट तो आए, इजिप्ट को मैंने बताया आपको, इजिप्ट एक ऐसा देश है जो अफ्रीका और एशिया दोनों में, ठीक। देखिए अब लिखिए September का करंट अफेयर्स। गल्फ कंट्रीज जो हैं वो, ये जो दोनों गल्फ है ना, गल्फ कंट्रीज का मतलब यहाँ पर दो मेन गल्फ हैं, गल्फ कंट्रीज में जो दो मेन गल्फ है यहाँ, हाँ, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल जीसीसी की बात कर रहा था। तो अब जीसीसी से अवार्ड आया। अब जीसीसी में कई बार ये लोग रखते ही नहीं है, बहुत सारी, जैसे इनमें कोई विवाद हुआ तो उस केस कंट्री को हटा दिए। ज्योग्राफिकली अगर आप देखेंगे तो मिडिल ईस्ट में जो गल्फ कंट्रीज है वो जो दोनों गल्फ हैं, फारस की खाड़ी, अब देखो यहां से ओमन, इसको ओमन यमन को हटा दिया, ठीक, यमन को, क्योंकि जीसीसी का पार्ट नहीं, इसीलिए इसको अरब स्टेट्स बोलते हैं, Arab states of Persian Gulf. Gulf Council में ये नहीं है, तो गल्फ कंट्रीज मेनली फारस पर्शियन गल्फ के को बोलते हैं, ठीक है, गल्फ कंट्री पर्शियन गल्फ के आसपास जो, लेकिन देखो इसी में पर्शियन गल्फ पे ईरान है, ईरान को नहीं रखा।
ठीक, गल्फ कंट्री मतलब ये जो क्षेत्र है पर्शियन गल्फ के आसपास, जियोग्राफिकली ध्यान रखना। बाकी जीसीसी वाले अपना अलग ग्रुप बनाते हैं, जीसीसी से कंट्रीज निकलती रहती हैं, आती रहती है उसमें। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है जीसीसी, ये देखो ये है जीसीसी। अब इसमें कहाँ रखा है, इसमें देखो मैंने मतलब नहीं है, ईरान को हटा दिया, ईरान भी तो गल्फ पे सामने ही है। मेन तो वार ईरान से इसीलिए चलती है, ईरान के पास पूरी पूरी गल्फ का एक्सेस है। देखो September का Current Affairs, September की महत्वपूर्ण रैंक्स और रिपोर्ट्स, सितंबर की महत्वपूर्ण रैंक्स और रिपोर्ट, September की महत्वपूर्ण रैंक्स और रिपोर्ट, ठीक है। Time hundred next the emerging leaders shaping the world list, hundred next emerging leaders shaping the world, the world list आई है, टाइम मैगजीन की है इसलिए इंपॉर्टेंट है। इसमें जो इंडियंस शामिल हैं उनकी बात करेंगे, ठीक है। इसमें इंडियंस जो शामिल हैं उसमें नंबर वन पे है हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत कौर क्रिकेटर हैं और ये फर्स्ट क्रिकेटर हैं जो इसमें शामिल हुई, सॉरी फर्स्ट वुमेन क्रिकेटर। फिर लिखो नंदिता वेंकटेशन और थर्ड है इनू डेनियल। नेक्स्ट लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, डब्ल्यूटीओ की एक रिपोर्ट आती है, world trade status review, status है डब्ल्यू है इंपॉर्टेंट। लिखो 2022 में, 2022 में, 22 में जो विश्व का टोटल गुड्स का, विश्व का टोटल गुड्स का एक्सपोर्टर था, एक्सपोर्टर कंट्री है, ठीक है, उस पर टॉप पे कौन है? चाइना। टॉप पे कौन है? टॉप एक्सपोर्टर दुनिया का चाइना, उसके बाद यूएसए। इंडिया किस पोजीशन पे है? अठारहवें पे है। कौन? भारत एक्सपोर्टर में। निर्यातक, हाँ बिल्कुल हिंदी वाले लिखेंगे कुल माल निर्यातक, सेवा नहीं माल, माल मतलब गुड्स, माल निर्यातक, कुल माल निर्यातक कौन है? चीन, यूएसए और भारत, ठीक है। अब एक्सपोर्टर की जगह लिख लो इंपोर्टर, दुनिया का टॉप इंपोर्टर तो बस पलट दो, वन पे यूएसए, सेकंड पे चाइना, और भारत की पोजीशन नाइन। समझ रहे हो, दुनिया में सबसे ज्यादा गुड्स एक्सपोर्ट करता है चाइना यूएसए, और सबसे ज्यादा इंपोर्ट भी यही कर रहे हैं। मतलब समझ रहे हो, वर्ल्ड ट्रेड पे इनका दबदबा है <clears throat> गुड्स के ट्रेड पे। ठीक है, अब ये तो गुड्स का ट्रेड था। अब कॉमर्शियल सर्विसेज का, कॉमर्शियल सर्विसेज का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन है? लिखो, एक्सपोर्टर है, पहले पे है यूएस, दूसरे पे यूके, तीसरे पे है चाइना। क्यों नहीं आ पाया बताओ, गेस करो। कॉमर्शियल सर्विसेज जैसे कोई भी सर्विस आपने उबर बुक की, अब क्या है चाइना के जो भी लोग हैं ज्यादातर अपनी लैंग्वेज में काम करते हैं, पता होगा, मैंडरिन में, ऐप्स भी उसी में बनाते हैं, स्टार्टअप भी उसी में चलाते हैं। इनके लिए आसान नहीं है कहाँ दूसरी जगह सर्विसेज दे, ये थोड़ा ये पीछे हो गए। और यूएस और यूके हर जगह भरे पड़े हैं, है ना। आपके यहाँ बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां सब कहाँ की है, सर्विस वाली यूएस की है। क्या लिखा, और शायद यूएस की है, सब है तो बाहर की है, और ओला शायद इंडिया की है। आपको पता है बीच में भारत सरकार और यूएस के बीच में ऊबर को लेके बहुत सारी, जब एक्चुअली जो डेटा शेयरिंग की प्रोसेस थी, तो ऊबर सारे अपना डेटा कहाँ रखेगा, यूएस में। तो इसको लेकर इंडियन गवर्नमेंट ने सैंक्शंस लगाए थे कुछ, तो भारत और जो अमेरिका के रिश्ते हैं काफ़ी तनावपूर्ण हो गए थे। ओला इंडियन कंपनी, ओला है, ड्राइवर है सभी, शायद ड्राइवर लखनऊ। क्या लिखा, एक है जुगनू होगा, रैपिडो, जुगनू सुना है कभी जयपुर जाओगे तो वहां जुगनू चलते। क्या लिखा, रैपिडो भी इंडिया की ही होगी, रैपिडो के बारे में मैंने नहीं पता। उबर के, चूंकि उबर मतलब मैं कह रहा हूं कि उबर का केस आया था इसलिए मुझे याद है, वो यूएस से एक्चुअली तनातनी हो गई थी। क्या लिखा, ठीक है। वाणिज्यिक सेवाओं के में भारत का सेवेंथ पोजीशन है इंडिया का, एक्सपोर्टर में भारत का सेवेंथ है। इसके बाद यहां लिख लो इंपोर्टर, यहां लिख लो इंपोर्टर, ठीक है। इंपोर्टर में यूएस, चाइना, फिर चाइना आ गया, यूएस, चाइना, इंडिया की पोजीशन लिख लो नाइन है कौन। नेक्स्ट देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक, economic freedom index, world economic freedom Index, World Economic Freedom Index, ठीक है। इसको कौन जारी करता है लिख लो, Fraser Institute, Fraser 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 Institute. Fraser का नाम सुना है कहीं ज्योग्राफी में? कहाँ पे फ्रेजर कहाँ के रिवर है? बताओ वैंकूवर कहाँ है? यूएस में है, कनाडा में है। और वैंकूवर किसके माउथ, किस रिवर के माउथ पे है? फ्रेजर कहाँ की कंपनी है? देखो ध्यान से सब लोग मैप भी खोल लो, नॉर्थ अमेरिका फिजिकल, ठीक है। कुछ चीजें बता दें आपको। पता है ये जो लाइन है, ये यहाँ देख रहे हो, ये लाइन यूएस और कनाडा की बाउंड्री बनाती है। क्लियर है? तो 48, 48 या 49 नॉर्थ कहते हैं। क्लियर है? मिली? अब यहीं पर एक नदी है, ध्यान से देखो, यहां पर एक प्लेट्यू है, फ्रेजर प्लेट्यू, मिला ब्रिटिश कोलंबिया स्टेट में। यहां देखो फ्रेजर प्लेट्यू, फ्रेजर प्लेट्यू से नदी निकलती है फ्रेजर, और जहां गिरती है उसे कहते हैं जुआन डी फुक्का की खाड़ी, गल्फ ऑफ जुआन डी फुक्का। मिली? गल्फ ऑफ जुआन डी फुक्का या जुआन डी फुक्का की खाड़ी, ठीक है। जुआन डी फुक्का की जो खाड़ी है, यहीं पर एक माइनर प्लेट है, प्लेट टेक्टोनिक्स में पढ़ा होगा तुम लोगों ने, जुआन डी फुक्का प्लेट पढ़ा है। यहां पर दो चीजें इंपॉर्टेंट है, यहां पर एक आइलैंड है, आइलैंड का नाम है वैंकूवर आइलैंड, और एक सिटी है वैंकूवर सिटी। ध्यान रखना है, वैंकूवर सिटी मेन लैंड पे है, जबकि वैंकूवर आइलैंड आगे है, मतलब ओशन में है। इसके अलावा वैंकूवर सिटी जो है वो हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, कामागाटा मारू एक इंसिडेंट हुआ था। मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ोगे कामागाटा मारू इंसिडेंट, तो जो कामागाटा मारू जहाज था वो वैंकूवर तट पर ही आकर रुका था, और यहां पर वैंकूवर तट पर तत्कालीन जो वहां की सरकार थी उन्होंने अलाउ नहीं किया था इंडियंस को रुकने के लिए। और उसके बाद आपको पता है यहां कैलिफोर्निया, सैन फ्रांसिस्को में बहुत सारे हमारे गदर आंदोलन के पार्टिसिपेंट्स, इन्होंने एक शोर कमेटी बनाई थी, बड़ी इंपॉर्टेंट है, शोर माने तट, तटीय समिति बनाई थी इस पूरे मामले को हल करने के लिए और देखने के लिए। क्लियर है? तो वैंकूवर ऐतिहासिक शहर है, वैंकूवर फ्रेजर नदी के मुहाने पर। ध्यान रखिए यूएस की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, जो इस कोस्ट पर है। यूएस की कैपिटल वाशिंगटन डीसी इस कोस्ट पर है, यानी यूएस के ईस्ट कोस्ट पर है, जबकि वाशिंगटन एक स्टेट है, वाशिंगटन एक राज्य है जो सबसे वेस्ट कोस्ट पर, यहां सबसे ऊपर भी है। ठीक है आपको आपको ठीक फ्रेजर वैंकूवर के नीचे यूएस का जो स्टेट मिलेगा वो है वाशिंगटन, उसकी कैपिटल है सिएटल। सिएटल बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर बहुत सारे जहाज के उद्योग यानी शिप इंडस्ट्री है। कहां पे? सिएटल। देखा, सिएटल इंपॉर्टेंट सिटी है।
उसके बाद इसी वॉशिंगटन के नीचे एक स्टेट पड़ता है ओरेगॉन, वहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण जगह है पोर्टलैंड। पोर्टलैंड का नाम आपने सीमेंट की हिस्ट्री जब पढ़ी होगी तो सुना होगा। पोर्टलैंड सीमेंट इंडस्ट्री के लिए भी फेमस। ठीक, और जो रिवर्स है कनाडा की वो देख लेते हैं ध्यान से। एक सबसे इंपॉर्टेंट है यूकॉन, ओरेगॉन। कनाडा की अब रिवर देखिए, एक इंपॉर्टेंट रिवर है यूकॉन, देखा यूकॉन। यूकॉन की जो रिवर वैली है इसको कहते हैं लैंड ऑफ थाउजेंड स्मोक्स, हजार धुआरों की घाटियां। ठीक, यूकॉन जो अलास्का में बहती है उस पूरी घाटी के रीजन को कहते हैं क्या? लैंड ऑफ थाउजेंड स्मोक्स। इसके बाद यूकॉन से इधर देखेंगे मैकेंजी एक रिवर है जो मैकेंजी रेंज के पैरेलल जाती है, ब्यूफोर्ट सी में गिरती है। यह भी एक इंपॉर्टेंट रिवर है, कहां की? कनाडा की। फिर एक कनाडा की इनलैंड वाटर, इनलैंड कुछ रिवर्स है इंपॉर्टेंट, इसमें एक है नेल्सन और एक है पीस, दोनों इंपॉर्टेंट है। एक और होगी चर्चिल। तो नेल्सन, पीस, चर्चिल जो है ये नदियां इनलैंड वाटर हैं और ये अंदर से आकर गिरती हैं हडसन बे में। चर्चिल, ये देखो यहां, यहां पे चर्चिल जहां गिर रही है उस जगह पे केप बनना है, केप चर्चिल। यहां पर बहुत सारी लेक्स हैं, Great Bear, Great Slave, Athabasca, Winnipeg, Winnipegosis, Reindeer, line से लेक्स हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इनका क्रम पूछ सकता है, इनका क्रम लगाओ नॉर्थ टू साउथ। कनाडा की glacial lakes, Seattle ship industry और एरो, एरो क्या बोलते हैं उसको, जो एरो प्रोडक्ट्स हैं, मतलब एयर इंडस्ट्री के लिए जो एरोप्लेन के जो पार्ट्स हैं वो बनते हैं। ठीक है, देखो नॉर्थ टू साउथ लेक्स को लगाओ पहले, सबसे ऊपर ग्रेट बियर, उसके बाद ग्रेट स्लेब, उसके बाद बताओ अथाबास्का मिला, Great Bear, Great Slave, Athabasca, उसके बाद, उसके बाद रेंडियर, रेंडियर के बाद विनीपेग, मिल गई सारी। नॉर्थ टू साउथ इनका क्रम लगाओ, बहुत इंपॉर्टेंट, पूछ सकता है कभी भी एग्जाम में। ग्रेट बियर, ग्रेट स्लेब, आपको पता है ग्रेट बियर से मैंने बताया था आर्कटिक सर्कल गुजरता है, दिख रहा है यहां पे, देखो यह है आर्कटिक सर्कल, यहां है फॉक्स बेसिन, फॉक्स बेसिन से भी गुजरता है कौन? आर्कटिक सर्कल आते हुए यहां पहुंचता है। देखो ग्रेट बियर को बीच से देख लो, Great Bear, Great Slave, Athabasca, Reindeer, Winnipeg, और भी छोटी छोटी हैं। क्रम बनाओ नॉर्थ टू साउथ, लेक्स का क्रम, ग्लेशियल, विनीपेग के नीचे निपिगन भी लिख देना।
निपिगेन, विनिपेग से साउथ में यहां पड़ती है निपिगेन। अब देखो ध्यान से, ये तो आपकी कनाडा की लेक्स हो गई। अब कुछ ये इस रीजन को कहते हैं ग्रेट लेक, इस रीजन को, इसमें पांच झीलें हैं बड़ी बड़ी, ठीक। पांच झीलें जो ग्रेट लेक्स हैं उनका अगर आप क्रम देखें, यहां ध्यान से देखो, अगर आप वेस्ट से ईस्ट का क्रम देखें तो ये होगा सम हियो या S M H E O, ठीक, ऐसे बनाओ। अगर वेस्ट टू ईस्ट ऑर्डर लगाएंगे तो होगा Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario. Plus work कर लो, अभी भी इंपॉर्टेंस अगर ना समझ में आया हो तो बेकार है, पेपर तो देखे ही होगे। तुमको क्या लगता है ज्योग्राफी के क्वेश्चन हैं? सब मैपिंग के क्वेश्चन हैं। ज्योग्राफी से जो 80% क्वेश्चंस हैं वो मैपिंग के क्वेश्चंस हैं। इवन जो ईस्टर्न और वेस्टर्न ट्रेड विंड या साइक्लोन लिखा है ना, वो भी मैपिंग का क्वेश्चन है। थोड़ा भी आदमी अगर उसमें दिमाग लगाएगा तो वो मैप से ही सॉल्व होगा। यहां ध्यान से देखो, अगर आप वेस्ट टू ईस्ट ऑर्डर रखेंगे कैसे, लोकेशन के हिसाब से, तो ट्रिक बनेगी एस एम एच ई ओ, और अगर आप साइज के हिसाब से रखेंगे तो बनेगी एस एच एम ई ओ। ये लिख लो साइज, ये साइज है क्या, लार्जर साइज, और ये मियो, ये दोनों चीजें पूछ सकता है, चलिए रेडी रहिए, कभी भी पूछ सकता है। अगर लोकेशन से हो तो एस एम एच ई ओ, और अगर साइज में हो तो एस एच एम ई ओ। याद रहेगा। अब देखो यहां ध्यान से, सुपीरियर और ह्यूरन, सुपीरियर और ह्यूरन को जो कैनाल जोड़ेगी तो क्या बोलेंगे? देखो सू की स्पेलिंग क्या होती है, एस एच ओ ई होती है ना। एस को एच से कौन जोड़ेगा, सू में एस एच आएगा। तो सू कैनाल किसको जोड़ती है, सुपीरियर को ह्यूरन से। लिखो Soo canal connects Superior to Huron. याद रहेगा, कभी गलत नहीं होगा। पूछेगा सू कैनाल किस किस को जोड़ती है, तो सुपीरियर को ह्यूरन से जोड़ती है। एक लेक और इंपॉर्टेंट है, आपने सुना भी होगा, ग्रेट साल्ट लेक। मिला ग्रेट साल्ट लेक, यहां पे ग्रेट साल्ट लेक ऊटा में है शायद, ऊटा प्रांत में है Great Salt Lake. Great Salt Lake पहले साल्ट लेक नहीं थी, बाद में हो Great Salt Lake. Great Salt Lake जिस प्लेट्यू पे है उसका नाम है, जाहिर सी बात है इसका नाम है ग्रेट साल्ट लेक। ये जिस प्लेट्यू पे है उसका नाम है ग्रेट बेसिन। मिला, यहां देखो ग्रेट बेसिन, ग्रेट बेसिन पर जो लेक है उसा, उसी का नाम है, जो ग्रेट पर है वो ग्रेट ही नाम होगा, ग्रेट साल्ट लेक।
जिस प्लेट्यू पर है उसका नाम है ग्रेट बेसिन, ये भी पूछ सकता है। इरी को जो ओंटारियो से कैनाल जोड़ती है, ठीक है, इरी को ओंटारियो से जो कैनाल जोड़ती है उसका नाम है वेलेंड। मिली मिली वेलेंड कैनाल। ओंटारियो और इरी के बीच में कौन है? वेलेंड। ट्रिक बना सकते हो ई डब्ल्यू ओ, ठीक, कुछ भी इकोनॉमिक वेलफेयर ऑफिसर ऐसा करके, ई को ओ से जोड़ेगी वो डब्ल्यू, टू किसको जोड़ेगी? एस को एच से, ठीक है। यहां पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट सिटीज हैं, वो देख लो। हाँ बिल्कुल, Niagara Falls, Niagara Falls US और कनाडा के बॉर्डर पर है, यूएस और कनाडा के बॉर्डर पे है। जैसे जिस जैसे नियाग्रा फॉल है वैसे भारत में एक नियाग्रा की तरह दिखने वाला फॉल है, पता है तुमको? लिखो, चित्रकूट फॉल्स को छत्तीसगढ़ में शायद है, चित्रकूट वाटरफॉल को भारत का नियाग्रा कहते हैं। चित्रकूट वाटरफॉल को भारत का नियाग्रा कहते हैं। चित्रकूट मैंने बताया था ना आपको, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, इंद्रावती रिवर पर है चित्रकूट वाटरफॉल, तो भारत का नियाग्रा कहते हैं। ये है, आप नियाग्रा देखेंगे और ये देखेंगे तो एकदम सेम दिखेगा। ये बहुत चौड़ा है, देख लो, चित्रकूट वाटरफॉल को भारत का नियाग्रा कहते हैं। Chitrakoot waterfall called Niagara of India. यहां देखोगे एक पेनिनसुला है नोवा स्कॉशिया, दिख रहा है यहां पर। इस नोवा स्कॉशिया पेनिनसुला और मेनलैंड के बीच में है फंडी की खाड़ी, फंडी की खाड़ी, बे ऑफ फंडी। मैंने एक दिन आपको जब साउथहैम्पटन पढ़ा रहे थे तो बताया था कि दिन में चार बार ज्वार आते हैं कहां? साउथहैम्पटन में नहीं, साउथहैम्पटन में। और दुनिया में जो हाईएस्ट टाइड आते हैं वो कहां आते हैं? फंडी की खाड़ी में। तो दुनिया में जो हाईएस्ट टाइड आते हैं वो फंडी की खाड़ी में आते हैं। अब जो लेक रीजन था वहां कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज हैं, ठीक। सबसे इंपॉर्टेंट है मिशिगन के, ध्यान रखना है, मिशिगन के किनारे शिकागो, मिशिगन के किनारे शिकागो, फंडी की खाड़ी वाला highest tides the world, Nova Scotia प्रायद्वीप और मेनलैंड के बीच में, कनाडा में आता होगा रीजन, दिख रहा है, कनाडा में आता होगा, वहां कनाडा का कलर जाता होगा। पॉलिटिकल मैप में जब कलर चेंज होता है तो कंट्री चेंज होती है, ठीक है, और अगर फिजिकल मैप में कलर चेंज होता है तो हाइट चेंज होती है।
हाइट या उसे क्या बोलते हैं? एल्टीट्यूड चेंज होता है। तो देखे होंगे आप फंडी खाड़ी जहाँ पे, वहाँ कनाडा का कोस्ट है। ठीक है, यहीं पे आपको पता है ग्रैंड बैंक है, थोड़ा आगे इस जगह पर ग्रैंड बैंक है, पर सुना है क्यों फेमस है? फिशरीज के लिए। मैंने बताया जब दो एडवर्स टाइप की करंट मिलती है, मान लो जो हॉट एंड कोल्ड मिल रही हैं, ठीक है, तो इधर से आती है लेब्राडोर और इधर से आती है कौन? गल्फ स्ट्रीम। दोनों मिलती है, मिक्स होती है कहां पर? ग्रैंड बैंक्स में। देखो यहां बहुत बड़ा बड़ा लिखा है ग्रैंड बैंक्स, यहाँ पे सेंट जॉन्स है, न्यू फाउंडलैंड आइलैंड है जहां पे। तो ग्रैंड बैंक्स में फिशरीज का क्षेत्र है। ऐसे आपको मिलेगा डोवर बैंक, ग्रैंड बैंक। यहां एक चीज और ध्यान से देखो, यहां पर एक जगह है बरमूडा मिला, और यहां पर है मयामी, फ्लोरिडा के पास, यहां पर है मयामी, यहां है बरमूडा, और एक जगह है यहां पे प्यूर्टो रिको। मिला कि नहीं मिला? अब इन तीनों को मिला दो, क्या बना? बरमूडा को मयामी और प्यूर्टो रिको से मिला दो, क्या बना ये? कौन सा शेप है ये? इसे क्या बोलते हैं? बरमूडा ट्रायंगल। लिख लो, ऐसे बना लो बरमूडा ट्रायंगल, तीनों नोट्स लिख लो, तीनों पॉइंट्स, प्यूर्टो रिको, मयामी। मयामी बहुत फेमस बीच है, मयामी में है केप कैनेवेरल, सुना होगा नाम। यहां पर इनका लॉन्चिंग स्टेशन है, इसका यूएस का नाम है जॉन एफ केनेडी। नहीं तो मैंने क्या बताया, टाइड किसकी वजह से आता है? सन और मून की वजह से। तो आप केवल मून पे ही क्यों जा रहे हैं? सन का, सन का जो चक्कर पृथ्वी लगाती है वो क्या है? वृत्ताकार नहीं है, एलिप्टिकल है। पृथ्वी कभी दूर है, कभी इक्विनॉक्स की पोजीशन है, कभी सॉलिस्टिस की पोजीशन है। तो सन और मून दोनों की बैलेंसिंग फोर्स से आएगा क्या? टाइड। केवल मून की वजह से नहीं आएगा, सन और मून दोनों के मिक्स फोर्स की वजह से आएगा। ठीक है, तो मून, चलो ठीक है, मून की मैं मान लिया आपकी बात, तो सन, और सन भी तो मूव करता है, पृथ्वी के सापेक्ष नहीं करता है तो क्या हुआ? सन, सन गति करता है कि नहीं? सन कैसे गति करता है बताओ? ये जो पूरा ब्रह्मांड है इसका एक केंद्र है, है ना? ये पूरा ब्रह्मांड कैसे बना है? हाँ, एक पॉइंट था बिग बैंग में, क्या बताया भाई, सिंगुलरिटी एक पॉइंट था, उसी उसमें क्या हुआ? विस्फोट हुआ, सुपरनोवा। उसके बाद क्या हुआ? सारे पिंड अलग अलग हो गए। ये कैसे पता चला? ये बात कैसे पता चली कि सिंगुलरिटी पॉइंट था?
अगर आपको पूछा जाए जनरली तो यह आपको पूछा जाए कि कैसे गति, देखो बात यह है कि जब स्टडी की, जॉर्ज लेमेंटियर एक पादरी थे और इनकी जो टीम थी जो भी थी, हबल ने भी एक थ्योरी दी है, आपको पता होगा, ब्रह्मांड विस्तरणशील सिद्धांत, यूनिवर्स एक्सपेंडिंग थ्योरी दी है हबल ने। तो अब हुआ क्या कि जब देखा गया कि मान लो ये सन है, मान लो एक ए पिंड है, या कोई बी पिंड है, या कोई सी पिंड है। अब आज की पोजीशन, आज से सौ साल पहले की पोजीशन यहाँ है, यहाँ है, तो अब सौ के स्केल पे इसको और पीछे ले जाओ, यहाँ आएगी, फिर यहाँ, फिर ये, ये यहाँ, यहाँ, फिर आके एक जगह एक पॉइंट पे मिल। इस बेस पे कहा गया कि ये एक जगह पर थे सिंगुलरिटी कब, तो इसी टाइम निकाल लिया गया कि इतने टाइम पहले थे, और ब्लैक होल बता दिया गया, ब्लैक होल की तरह व्यवहार कर रहे थे, जो सिंगुलरिटी था वो एक ब्लैक होल था। ये तो कंसेप्ट है। और ब्लैक होल में आपको पता है एक सीमा होती है, चंद्रशेखर लिमिट का नाम सुना होगा, 1.44 ऑफ the सन। अगर कोई हो तारा तो अपने आप क्या होता है उसमें विस्फोट हो जाता। विस्फोट हुआ, अब गति देख रहे हैं सब एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, तो सन भी तो है उसमें, सन दूर जा रहा है तो सन गति कर रहा है। तो जो ब्रह्मांड का केंद्र है, पूरे यूनिवर्स का जो सेंटर है, उसके चारों ओर सन भी क्या करता है, तो वही अभी जो बता रहे थे, अर्थ में एक है रोटेशन, दूसरा क्या बोलते हो रिवोल्यूशन, ये है दो गतियां। तीसरी गति है लट्टू वाली गति, इसे बोलते हो हेलियन मोशन। भाई पृथ्वी लट्टू में कितनी गतियां होती है? तीन। लट्टू ऐसे ऐसे भी तो गति करता है, ये पृथ्वी में ये भी एक गति है, और एक हो गई कौन, सन के साथ जो आपका ब्रह्मांड का केंद्र है उसके, तो चार गतियां हो गई किसमें, अर्थ में। कितनी होती है? ठीक, तो दो तो सामान्यतः पढ़ाया जाता है, दो और होती है, ठीक है।